Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं नेक्स्ट एक्सटेंशन के बारे में, जो SketchUp के एक्सटेंशन सीरीज चल रही है, जो है bz_Toolbar। जो bz_Toolbar है उसमें आप काफ़ी सारे टाइप्स के कर्व्स लगा सकते हो, किस किस तरीके से यूज़ कर सकते हो, कितनी सारी चीज़ें हैं, कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि आपको बहुत कुछ इससे न्यू सीखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप bz_Toolbar, इसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको इसका एक्सटेंशन लिंक वो वहाँ से आप डाउनलोड कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो bz_Toolbar में सबसे पहले है आपका classic Bezier curve. Classic Bezier curve किस तरीके से काम करता है, देखो नॉर्मल होता है हमारे पास यहाँ पे टू पॉइंट आर्क, ये सब चीजें जो आप आर्क यहाँ पे क्रिएट करोगे तो आप इस तरीके से क्रिएट कर सकते हो। इसमें कोई आपके कंट्रोल पॉइंट्स नहीं होते और ना आप इसको अच्छे से बाद में चेंज कर पाते हो। तो उससे बेटर है कि हम यहाँ से bz_Toolbar का यूज करें। सबसे पहले क्लासिक बीजियर कर्व पे क्लिक करो और यहाँ पे आप किस तरीके से कर्व क्रिएट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप फर्स्ट क्लिक किया, सेकंड क्लिक और फिर आप यहाँ पे थर्ड क्लिक, ऐसे फोर्थ क्लिक, ऐसे दो एंड पॉइंट लगाने के बाद बीच के पॉइंट्स को आप इस तरीके से लगा सकते हो और लास्ट में डबल क्लिक करोगे तो आपका ये कर्व इस तरीके से क्रिएट हो जाएगा। अब इस कर्व पे कितने आपके पॉइंट्स लगे हैं, कितने आपका प्रिसाइजली जो ये सेगमेंट्स हैं वो कितने हैं, क्या लूप है, उसके बारे में जानने के लिए आपको यहाँ पे नीचे देखना है। यहाँ पे आया कि पॉइंट सिक्स है, one two three four five six, six point है। उसके बाद प्रिसाइज ट्वेंटी साइड्स हैं, ट्वेंटी साइड्स को कैसे चेंज करेंगे देखने के लिए, उसके लिए आपको क्या करना है, तो इतने सारे तो आपके कर्व बनाने के ऑप्शन हैं। ये पांचों ऑप्शन जो आपके नेक्स्ट हैं वो आपको कैसे यूज करना है। सबसे पहले आपको क्लिक करना है एडिट पे। अगर आप एडिट पे क्लिक करोगे, जैसे अभी आपका बाहर निकल गए, आप क्लिक करो, एडिट पे क्लिक करोगे तो आप एडिटिंग मोड में पहुंच जाते हो। कितने साइड्स हैं आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये आपको सेगमेंट्स दिखाएगा कि ये इतने ट्वेंटी नंबर ऑफ साइड्स हैं। नंबर ऑफ साइड अगर आपको चेंज करना है तो जैसे ही आप यहाँ पे कर्व को बनाते हो, जब क्लियर करते हो तो यहीं पे आप डाल सकते हो कि टेन एस एंटर, तो टेन साइड्स हो जाएंगी आपकी अगर आप टेन एस एंटर करते हो इस तरीके से। फाइव एस एंटर करोगे तो पांच साइड हो जाएंगी अगर आप इस तरीके से अपनी साइड्स को देखोगे तो। फॉर एग्जाम्पल डिलीट किया अभी से, सिलेक्ट करो दोबारा, एडिट पे जाओ। अब आप ये जो कंट्रोल पॉइंट्स हैं यहाँ से अगर मैं क्लोज कर दूं लूप को तो ये लूप इस तरीके से क्लोज हो जाएगा। वापस क्लिक करूं हट जाएगा। और ऐसे क्लोज करना है तो आप इस पे क्लिक कर सकते हो तो इस तरीके से क्लोज हो जाएगा। दोबारा क्लिक करो हट जाएगा, ठीक है।
अब इन कंट्रोल पॉइंट से आप किस तरीके से चीजों को चेंज कर सकते हो। आप किसी भी कंट्रोल पॉइंट को पिक करके आप चेंज कर सकते हो कि कैसे करना है। अब ये चेंज ओनली आप एक डायरेक्शन में नहीं, मान लो मेरे को जेड एक्सिस में करना है तो वो भी कर सकते हो। और अगर आपको किसी भी कंट्रोल पॉइंट को डिलीट करना है या न्यू कंट्रोल पॉइंट लगाना है तो कैसे लगा पाओगे? तो यहाँ पे लिखा हुआ है ड्रैग पॉइंट और डबल क्लिक टू ऐड और रिमूव कंट्रोल पॉइंट। अगर आप किसी भी कंट्रोल पॉइंट पे डबल क्लिक करोगे तो रिमूव हो जाएगा, कुछ इस तरीके से ये रिमूव हो गया आपका। उसके बाद अगर आप इसको सिलेक्ट करके किसी भी कहीं पे भी डबल क्लिक करोगे तो एक पॉइंट ऐड हो जाएगा और आप इसे अपने तरीके से मूव कर सकते हो। किसी भी कंट्रोल पॉइंट को सिलेक्ट करो, मान लो आपको ये जेड एक्सिस में ऊपर की तरफ मूव करना है तो एरो बटन की हेल्प से अप एरो बटन प्रेस करोगे तो देखो ब्लू कलर में आपका हो गया ये पॉइंट, लेफ्ट से ग्रीन कलर में, राइट से रेड कलर में। तो मैंने अप एरो प्रेस किया और इसको लॉक करने के लिए मैं कंट्रोल प्रेस करूंगा। अब ये लॉक हो गया। अगर आप अब इसे मूव करते हो तो आप देखोगे आप इसे ऊपर की तरफ मूव कर सकते हो। तो इस तरीके से भी आप इसको बना सकते हो। बाद में फॉलो मी टूल से या कोई भी अदर टूल से इसको फॉलो करके आप अलग से एक शेप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। और डिलीट करना है, डबल क्लिक करो, आपका पॉइंट यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। ठीक है, अब मान लो डिलीट किया, अब दूसरा कर्व दोबारा से कर्व बनाता हूं। अभी तो हमने कर्व कैसे बनाया कि first point then end point और बीच के पॉइंट्स आप ऐसे बना सकते हो। बट दूसरा तरीका क्या है कर्व को क्रिएट करने का, क्लिक करो और दो बार अगर आप शिफ्ट प्रेस करते हो तो फर्स्ट पॉइंट, फिर देन नेक्स्ट, फिर देन नेक्स्ट, फिर देन नेक्स्ट, इस तरीके से भी आप अपने कर्व को क्रिएट कर सकते हो। ये दो तरीके हैं आपके कर्व को बनाने के। तो इसकी हेल्प से आप कोई भी शेप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल कि मुझे इस तरीके से कोई शेप बनानी है, ऐसे शेप बनानी है, तो इस तरीके से कोई भी शेप आप क्रिएट कर सकते हो। नंबर ऑफ साइड कितनी चाहिए, जितनी आप इंक्रीज करोगे उतना ही आपका स्मूथ ये कर्व यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। ओके, चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं जिसे बोलते हैं पॉलीलाइन। उसके बाद आता है पॉलीलाइन। अगर आपको ऑटोकैड आता है तो सेम पॉलीलाइन उसी तरीके से काम करेगा। क्लिक करो, first click, second click, third click, fourth click, ऐसे आप एक पॉलीलाइन को क्रिएट कर सकते हो। पॉलीलाइन को क्रिएट करने के बाद अगर आप बाहर क्लिक करते हो तो वो एक्टिव हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक करोगे, एडिट पे चले जाओगे तो आप किसी भी पॉइंट को यहाँ से पिक करके अपने तरीके से मूव कर सकते हो, किसी भी तरीके से। किसी डायरेक्शन में मूव करना है तो वही तरीका, अप एरो प्रेस करो, कंट्रोल से लॉक करो और आप इस तरीके से ऊपर की तरफ मूव कर सकते हो। क्लियर, अंडू किया। अब दूसरा तरीका पॉलीलाइन को क्रिएट करने का कि अगर आप दो बार शिफ्ट करते हो प्रेस तो आप यहाँ पे देखोगे बिटवीन स्टार्ट एंड आ जाएगा, मतलब फर्स्ट पॉइंट एंड पॉइंट, तो बीच के पॉइंट आप लगा सकते हो कुछ इस तरीके से।
अगर दोबारा दो बार शिफ्ट प्रेस करोगे तो आप यहाँ से ओपन और एंड पॉइंट को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। इस तरीके से आप अपनी पॉलीलाइन को क्रिएट कर सकते हो। अब नेक्स्ट आता है पॉलीलाइन डिवाइडर फॉर एनिमेशन। अब ये क्या करता है, अगर आप पॉलीलाइन डिवाइडर एनिमेशन पे क्लिक करते हो यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ मोड आएंगे। मोड मतलब अगर मैं यहाँ पे फर्स्ट बताऊं आपको एसिलरेशन मिनिमम टू मैक्सिमम, मैंने मिनिमम वैल्यू डाली वन इंच और मैक्सिमम वैल्यू डालता हूँ थ्री फीट की फॉर एग्जाम्पल। ओके करता हूँ। अब मैं यहाँ पे कोई भी एक बनाने की ट्राई करता हूँ इस तरीके से और डबल क्लिक करता हूँ, तो आप देखो ये बेसिकली आपके कंट्रोल पॉइंट को डिफाइन करता है कि मिनिमम कंट्रोल पॉइंट का डिस्टेंस होगा वन इंच का। अगर मैं और जूम करूं यहाँ पे, और मैक्सिमम कंट्रोल पॉइंट जो होंगे वहां पे वो तीन फीट तक आपके लग जाएंगे। अब इसमें क्या था, अगर मैं इसको क्लिक करके यहाँ पे जाऊं, अगर आप बाहर भी क्लिक कर देते हो और दोबारा आप क्लिक करो, यहाँ पे जाओ एडिट मोड पे और यहाँ पे क्लिक करो सेटिंग पे, एक्स्ट्रा पैरामीटर है जो, तो यहाँ पे है एसिलरेशन मिनिमम टू मैक्सिमम, मतलब मिनिमम कंट्रोल पॉइंट्स का distance one inch, maximum three feet. अगर मैं इसको टू फीट कर देता हूँ ओके, तो मैक्सिमम टू फीट का हो जाएगा। दोबारा क्लिक करो, अगर मैं इसको कर देता हूँ इक्वल स्टेप, इक्वल स्टेप में क्या होगा, मिनिमम, जो मिनिमम है यहाँ पे, मान लो मैंने मिनिमम यहाँ पे सिक्स इंचेस किया तो सिक्स सिक्स इंचेस के इक्वल स्टेप लग जाएंगे सब जगह पे। ये कंट्रोल पॉइंट जो भी आप देख पा रहे हो यहाँ पे। अगर आप मैक्सिमम करोगे तो मैक्सिमम है टू फीट, तो टू टू फीट के इक्वल डिस्टेंस पे आपके कंट्रोल पॉइंट यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएंगे। थर्ड वन है आपका जो मैंने बताया acceleration minimum to maximum. Declaration, अगर आप minimum to maximum, maximum to minimum करोगे तो वो मैक्सिमम से स्टार्ट होगा और मिनिमम पे एंड होगा। ये सारे कंट्रोल पॉइंट्स हैं आपके, क्लिक करो। नेक्स्ट आता है एसिलरेशन फ्रॉम देन डिक्लेरेशन, मतलब पहले बढ़ाओ फिर बीच में कम करो, मिनिमम मैक्सिमम फिर मिनिमम। तो यहाँ पे पहले मिनिमम आएगा सिक्स इंचेस का, फिर बीच में बढ़ जाएंगे टू फीट तक और फिर लास्ट में सिक्स इंचेस तक मैक्सिमम मिनिमम हो जाएंगे। दोबारा क्लिक करोगे, अगर आप करते हो मैक्सिमम मिनिमम मैक्सिमम, तो पहले मैक्सिमम कंट्रोल पॉइंट, फिर बीच में मिनिमम और फिर लास्ट में जाके मैक्सिमम हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने कंट्रोल पॉइंट को यहाँ पे यूज कर सकते हो। नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पे पॉलीलाइन आर्क कॉर्नर। इसके आप कॉर्नर पे आर्क लगा सकते हो। फॉर एग्जांपल मैंने सिक्स इंचेस का यहाँ पे ऑफसेट रखा आर्क के लिए, ओके करता हूँ। अगर मैं अब यहाँ पे क्लिक करके ऐसे चलता हूँ, यहाँ पे क्लिक, फिर ये क्लिक, फिर ये क्लिक और फिर यहाँ पे मैं डबल क्लिक करता हूँ। इस तरीके से अगर मैं चल रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल ऐसे डबल क्लिक किया तो आप देख सकते हो सारे कॉर्नर पे सिक्स इंचेस का आर्क आ रही है। अगर आप यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे अगर चेंज करते हो कि नहीं मेरे को तो वन फिट का या टू फिट का चाहिए, ओके, तो वो टू फिट की आर्क लगाएगा आपके एंड पॉइंट्स पे। इस तरीके से आप इसे यूज कर सकते हो। नेक्स्ट आता है आपका यूनिफॉर्म बी स्प्लाइन। अगर मैं यूनिफॉर्म बी स्प्लाइन की यहाँ पे बात करूं तो यहाँ पे क्या है कि ये मेजर करता है आपके स्प्लाइन को, कितना कर्व है। अगर मान लो मैंने यहाँ पे वैल्यू वन रखी, ओके करते हो, अगर मैं अब यहाँ से चलता हूँ तो आप देखो आपकी स्प्लाइन बिल्कुल भी स्मूथ नहीं है। अगर मैं इसको सेटिंग पे क्लिक करके वन की जगह यहाँ पे टू करता हूँ तो वो स्मूथ होनी स्टार्ट हो जाएगी। दोबारा क्लिक करके अगर मैं फोर करता हूँ तो ये और स्मूथ हो जाएगी, आप ये देख सकते हो। अगर मैं और स्मूथ करने की ट्राई करूँ, सिक्स करता हूँ तो ये और स्मूथ हो जाएगी। बट इससे ऊपर आप मैक्सिमम हंड्रेड तक वैल्यू डाल सकते हो। एक लिमिट के बाद जाके ये रुक जाएगी, फिर आप कितनी भी वैल्यू मैक्सिमम की डाल सकते हो, तो उससे क्या होगा कि वो वैल्यू वहां पे चेंज नहीं करेगा। फॉर एग्जांपल मैंने फोर्टी किया, फोर्टी पे इतने किया, अब इससे ऊपर जितना भी मैं करूंगा वो एज it is उसको रखेगा, उससे ऊपर इतना इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा। तो हम जो इसे रखते हैं मैक्सिमम छः या सेवन तक हम रखेंगे ताकि वो उस पर वो कर्व का इफेक्ट आए। तो इस तरीके से आपका यहाँ पे कर्व आपको देखने को मिल जाएगा। अगर मैं इसे डिलीट करता हूँ तो ये आपका कर्व यहाँ पे ऐसे आ जाएगा। उसके बाद है आपका Catmull spline. Catmull spline basically क्या करता है, अगर आप यहाँ पे स्प्लाइन लगाते हो, कितनी साइड्स है, कितने प्रिसाइज है, कुछ इस तरीके से आपका स्प्लाइन बनाते हुए चलेगा ऑलरेडी। अगर इसके आप सेटिंग पे जाओगे यहाँ पे, इसमें कोई सेटिंग ऑप्शन का आपका नहीं आएगा। इसी तरीके से आप इसे क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट आता है आपका पॉलीलाइन चैम्फर। पॉलीलाइन चैम्फर में क्या है कि आप जितने का भी चैम्फर डिस्टेंस यहाँ पे रखोगे तो वो कॉर्नर पे उतना ही चैम्फर लगाएगा। अगर आप यहाँ से मूव करते हो तो आप जैसे ही मूव करोगे, कहीं पे रोटेट करोगे तो आप देख सकते हो आपके कॉर्नर पे वो चैम्फर का आ गया यहाँ पे। इस तरीके से चैम्फर आप क्रिएट कर सकते हो। चैम्फर को आप सेटिंग पे क्लिक करके चेंज भी कर सकते हो बाद में कि आपको कितना चैम्फर चाहिए। उसके बाद आता है कॉर्बेट। इसमें क्या होता है, आप क्लिक करो, आप नॉर्मली इस तरीके से चलोगे, वो पूरा कर्व चलेगा, वो हर पॉइंट पे कर्व लेगा। देखो ऐसे ऐसे आप जा रहे हो हर पॉइंट पे, जैसे मैं घूम रहा हूँ हर पॉइंट पे कर्व ले रहा है, कुछ इस तरीके से। सेटिंग पे जाओगे, इसकी कोई सेटिंग ओपन नहीं होगी, इस तरीके से आप कर सकते हो। ठीक है, अगर मैं इसको दोबारा आपको बना के दिखाऊं तो यहाँ पे क्लिक करो, जैसे आप यहाँ से स्ट्रेट चल रहे हो, फिर आप यहाँ पे आए तो वो उस पॉइंट पे कर्व ले रहा है बेसिकली, इस तरीके से। ओके, उसके बाद है आपका cubic Bezier corner. Cubic Bezier corner क्या करता है, ये आपका ऑप्शन है क्यूबिक बीजियर कॉर्नर का, क्लिक करो। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करो, इस तरीके से आप चलोगे तो वो हर पॉइंट पे आपका इस तरीके से कर्व लगाएगा। तो जितने भी कर्व आप देख पा रहे हो वो सारे के सारे आपके कर्व अलग-अलग तरीके से हैं। कितना स्मूथ आपको लगाना है वो आप इस चीज का यहाँ पे यूज कर सकते हो। पॉलीलाइन डिवाइडर में क्या करता है, आप यहाँ पे क्लिक करो, कितना आपको चाहिए यहाँ पे डिस्टेंस, मान लो मैंने यहाँ पे सिक्स इंचेस का रखा, तो वो पॉलीलाइन को अगर आप देखोगे इस तरीके से यहाँ पे सिक्स इंचेस का डिवाइडर लगाएगा और इस तरीके से पॉइंट्स आएंगे। सेटिंग पे अगर क्लिक करोगे, अगर मान लो मैंने यहाँ पे दो फिट किया, ओके, तो वो दो दो फिट के इस तरीके से डिवाइडर लगाएगा। जैसे चैम्फर में लगते हैं ऐसे आप इस चीज के अंदर पॉली लाइन के अंदर लगा सकते हो। उसके बाद है polyline dog bone corner. Polyline dog bone corner क्या होता है, अगर आप इसे सिलेक्ट करते हो, मान लो आप एक डिस्टेंस है यहाँ पे रेडियस दो फीट का देते हो इस तरीके से, ओके करोगे, तो जैसे ही आप अपनी लाइन को यहाँ पे क्रिएट करोगे और जैसे घुमाओगे इस तरीके से, तो वो उस कॉर्नर पॉइंट पे इस तरीके का एक कॉर्नर बनाएगा कुछ ऐसे। अगर आप ऐसे जाते हो यहाँ पे इस तरीके का एक कॉर्नर क्रिएट करता है, ऐसे आपका एक कॉर्नर आ जाएगा। क्लियर? अगर आप इसको एडिट पे जाके क्लिक करते हो, कितना आपको चाहिए वो आप चेंज कर सकते हो कि मेरे को वन फीट चाहिए, ओके, तो वो वन फीट का कॉर्नर इस तरीके से लगाएगा। उसके बाद है पॉलीलाइन टी बोन कॉर्नर। ये क्या करता है, अगर आप इस पे क्लिक करते हो, वही डिस्टेंस अगर आप लेते हो यहाँ पे वन फीट का, तो अगर आप इस पे क्लिक करते हो यहाँ पे, तो वो इस तरीके से एंड पॉइंट पे लगाएगा ऐसे। तो आप देख सकते हो इस तरीके की शेप अगर आपको बनानी है इसकी हेल्प से क्रिएट कर सकते हो। नेक्स्ट आता है एफ स्प्लाइन। एफ स्प्लाइन को हम सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद अगर हम बनाने की ट्राई करेंगे तो बेसिकली ये भी इस तरीके से स्प्लाइन बनाने की ट्राई करेगा यहाँ पे। तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हो एफ स्प्लाइन की। तो काफी सारी जो स्प्लाइन है वो लगभग सेम सी भी है और आप अपने तरीके से इन स्प्लाइन को यूज कर सकते हो। कौन कौन सी स्प्लाइन को कैसे यूज करना है वो आपके ऊपर है, किस किस तरीके से। तो ये सारी स्प्लाइन है जो bz_Toolbar के अंदर आपको देखने को मिली है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करें, अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। Thank you so much video देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।